दिल्ली की हाई कोर्ट से सबसे बड़ा फैसला निकल कर आया है। फैसला एडमिशन से रिलेटेड है, लेकिन कुछ लोगों का बोलना है कि फॉर्म नहीं आएगा। कुछ स्टूडेंट मेरे पास कमेंट किए हैं कि सर क्या फॉर्म नहीं आएगी इस बार, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखिए मैं फैसला आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप लोग जान जाइए कि आप लोगों का एडमिशन फॉर्म आएगा। फॉर्म बहुत जल्द आएगा, जुलाई का एंड होते होते आप लोगों को फॉर्म देखने को मिल जाएगा, यानी जुलाई के एंड होते होते आप लोगों का फॉर्म देखने को मिल जाएगा, यानी फॉर्म आ जाएगा, बहुत जल्द आ जाएगा। ठीक है, यदि जुलाई में नहीं आता है तो अगस्त के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी देखिए navodaya vidyalaya ने क्या किया है कि जो क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट था वो अपडेट किया है, यानी रिजल्ट जारी किया हुआ है, तो वो जैसे ही लिंक हटाया जाएगा आपका फॉर्म जारी हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं कि क्या कुछ अपडेट है हाई कोर्ट की तरफ से। तो हाई कोर्ट का अपडेट हम लोग सुनते हैं। देखिए हाई कोर्ट का अपडेट जानने से पहले हम लोग ये जानते हैं कि एक लड़की थी जो navodaya vidyalaya क्लास फिफ्थ के लिए तैयारी की, एडमिशन फॉर्म भरी, ठीक है, यानी फिफ्थ क्लास किसी और जिले से पढ़ी थी और फॉर्म डाल दी किसी और जिले से, और उसके बाद उसका एडमिशन सिलेक्शन हुआ तो एडमिशन से वंचित कर दिया गया, ठीक है, कि एडमिशन नहीं होगा। ये बात दिल्ली, दिल्ली के हाई कोर्ट तक गई। हाई कोर्ट का बहुत ही बड़ा निर्देश आया उधर से, देख सकते हैं क्या निर्देश आया कि Delhi High Court ने jawahar navodaya vidyalaya को निर्देश दिया कि वह सुनिश्चित करे कि किसी भी विद्यार्थी को मात्र इस आधार पर प्रवेश से वंचित नहीं किया जाए कि वह उस जिले का नहीं है जहां पर वह स्कूल स्थित है। ठीक है, यह सुनिश्चित करे, यानी कि यह क्या बताया गया है कि सुनिश्चित करे कि किसी भी विद्यार्थी को मात्र इस आधार पर प्रवेश नहीं रोका जाएगा कि वह उस जिले की नहीं है जिस जिले में वो स्कूल है। ठीक है, यानी कि जिस जिले में आप भरेंगे उसी जिले में एडमिशन पहले होता था, यानी सीधा सा मतलब मैं अभी बताता हूं आप लोगों को, पहले ये पढ़िए। ठीक है, आज जस्ट जस्टिस सी हरिशंकर ने jawahar navodaya vidyalaya Mungeshpur के उस आदेश को रद्द कर दिया जिसमें एक छात्र को प्रवेश देने से मना किया गया था। इसके पीछे कारण बताया गया कि वह अन्य जिले की है। अदालत ने कहा कि छात्र शैक्षणिक सत्र 2024-25 के दौरान छठवीं कक्षा में प्रवेश की अर्हता रखती है और वहां पर अपनी पढ़ाई जारी रखेगी। देखिए हुआ क्या था, फिफ्थ क्लास किसी और जिले से पढ़ी थी और exam किसी और जिले में दे दी, यानी कि आप मान लीजिए अपने मामा घर चले गए, आप रहते हैं अपने घर तो आपका जिला अलग पड़ता है, आप अपने मामा घर चले गए तो आपका जिला वहां का अलग हो गया। ठीक है, अब क्या किए, फिफ्थ क्लास यहाँ से पढ़े थे और मामा घर जाकर फॉर्म भर दिए, मामा घर से रहकर तैयारी करना स्टार्ट कर दिए, और फॉर्म जब भर दिए तो आप उसी जिला में क्या करेंगे, फॉर्म अप्लाई कर दिए, यानी फॉर्म भर दिए, वहीं पर जाकर क्या किए, अपना exam दिए, exam को क्वालिफाइड कर दिए, तो आप उसी जिला में मतलब क्या करेंगे, एडमिशन कराएंगे उसी जिला के उसी स्कूल में। ठीक है, तो वहां पे वंचित किया जाएगा कि देखिए बाबू आप इस जिला के नहीं है, आपका एडमिशन यहाँ पर नहीं होगा, पहले ऐसा रूल था। ठीक है, अब देखिए, अब रूल ये हाई कोर्ट ने बताया कि आप भले किसी जिला और किसी और जिला में रहते हैं, लेकिन फॉर्म किसी और जिला में डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ऐसा उन्होंने बताया। ये नियम ओल्ड नियम क्या थी, यानी कि पुराना नियम क्या था कि फिफ्थ क्लास उसी जिला में पढ़ा होना चाहिए जिस जिला में navodaya vidyalaya में सिलेक्शन आप पाना चाहते हैं, यानी कि जिस जिला में रहते हैं उसी जिला में फिफ्थ क्लास पढ़िए और उसी जिला में फॉर्म भरिए, उसी जिला में आपका एडमिशन होगा उसी जिला के navodaya vidyalaya में। यदि आप इसमें से उसमें टपक कर जाएंगे तो आपका एडमिशन नहीं करेंगे, ऐसा कुछ मतलब navodaya vidyalaya समिति ने बोला था। लेकिन हाई कोर्ट ने ये बताया कि आप किसी और जिला में भी रहिए और किसी और जिला में भी फॉर्म डालिए, पढ़िए, उससे मतलब नहीं है, आपका एडमिशन होगा। इस, इस बात से वंचित नहीं होंगे कि आप उस जिला के नहीं हैं, ठीक है। ऐसा कुछ आदेश आया था। बस यही छोटी सी आदेश थी। बाकी आप ये जानना चाहते हैं कि योग्यता क्या रहनी चाहिए, एज कितनी होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए, फॉर्म कब आएगी, परीक्षा कब होगी, सब कुछ इस वीडियो में एक्सप्लेन किया गया है, जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। इसको प्ले लिस्ट में आपको लिंक मिल जाएगा या आई बटन पे क्लिक करके जाकर देख सकते हैं। बाकी मैं आप सभी को बताऊं कि तैयारी कैसे करना है, तो तैयारी के लिए मेरा एक बैच चलता है, सिलेक्शन बैच, जिसमें सारे के सारे हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे आपको, हाथ से लिखे हुए Chapter wise PDFs मिलेंगे, जो कि सारे इंपॉर्टेंट रहेंगे, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। ऐसा Chapter wise PDFs कहीं नहीं मिलेगा, इतिहास में पहली बार मैं दे रहा हूँ, एक एक चैप्टर का अलग अलग पीडीएफ और साथ में उसका वीडियो क्लासेस, ठीक है। और साथ पिछला साल का आपको मैं पेपर दूंगा और आठ प्रैक्टिस सेट दूंगा, और बाकी वो मार्कशीट न्यू वाला कैसा है वो आपको देखने को मिलेगा। यानी संपूर्ण तैयारी कराऊंगा, मानसिक योग्यता, गणित, हिंदी, सब कुछ संपूर्ण तैयारी कराने वाला हूँ। ज्वाइन कैसे करना है, ज्वाइन करने के लिए तिरानवे छत्तीस छप्पन इक्यासी चौसठ पे आप लोगों को क्या करना है, कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। सबसे पहले जानिए कि अनुभव मेरा कितना है भाई, मैं क्यों, मेरा ही बैच क्यों ज्वाइन करना है। तो तीन साल तक मैंने यूट्यूब पे ऑनलाइन क्लासेस चलाया, जिसमें बहुत कुछ सीखा, और बाकी उससे पहले दो साल मैंने तैयारी किया। पाँच साल का टोटल अनुभव है। दो सौ उनचास में मैं आपको एक कोर्स दे रहा हूँ। बहुत जल्द आपका exam होने वाला है, चार मंथ और बचा हुआ है आपके पास, तो जल्द से जल्द तैयारी कीजिए। आप मुझसे तैयारी कीजिए या किसी और से तैयारी कीजिए, बहुत सारे यूट्यूबर अपना बैच चला रहे हैं, तो अदर से भी जहां से आपको समझ में आता है वहां से तैयारी कीजिए और जल्द से जल्द लग जाइए पढ़ने में। फॉर्म बहुत जल्द आने वाला है, महीने के एंड होते होते आपका फॉर्म आ जाएगा। जैसे ही फॉर्म आएगा सबसे पहले मैं अपडेट कर दूंगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा और इस वीडियो को अधिक से शेयर करना होगा। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ऑल करना होगा। Thank you so much.